कि उसी देश के अंदर एक छोटा सा राज्य था वो उस राज्य का एक मुख्य मंत्री था उनके चेहरे पे भी स्माईल आ गई उनके चेहरे पे भी उमीद की किरंच आ गई वो मुख्य मंत्री अपने लोगों का खूब ख्याल रखता था वो मुख्य मंत्री कटर इमानदार था वो मुख्य मंत्री कटर देश भक्त था वो मुख्य मंत्री वो मुख्य मंत्री पढ़ा लिखा था उस मुख्य मंत्री ने अपने लोगों को महंगाई से छुटकारा दिलाने के लिए बिजली मुफ्त कर दी भाई साब उसके बाद तो चौथी पास राजा पागल हो गया उसने बुला के जो हड़काया उस मुख्य मंत्री को कि तेरी हिम्मत कैसे हुई उसे लगा राजा ने तो सारी बिजली कमपनियों पे तपजा कर रखा था उसे लगा अगर ये बिजली मुफ्त करने लग गया तो बाकी देश में तो मेरा बेड़ा गर्क मेरी बिजली कमपनिया लूट जाएंगी ऐसे कैसे चलेगा उसने उसको का खबरदार तुने बिजली मुफ्त के मुख्य मंत्री नहीं माना दीरे दीरे उस मुख्य मंत्री ने अपने गरीबों के स्कूल ठीक करने चालू कर दिये त तो राजा ने उसको बूला कि और ठाया राजा बो ले ये क्या कर रहा है तो स्कूल के बच्चों को बढ़ाता है तो स्कूल खोल रहा है ये बंद कर ये सब ये निछ इस देश को भीं बनीवाना मुख्य मंत्री ने सब के लाज मुख्य मुफ्त कर दिया सब के लिए के फेंक दिया और लोगों ने एक किसी इमांदार और देश भगत आदमी को महां बिठा दिया और उनकी सब्सक्राराब और उसके बाद देश से महंगाई खतम हुई और देश रात दूनी चौगनी तरक्की करने लगा तो जैसे हम बच्पन में सुना करते थे moral of the story का मतलब वही किया प्रेरना मिलती है इस कहानी से किए यह प्रेरना मिलती है कि अगर आपके देश में महंगाई है आपके देश में समस्याइं आपके देश में सब कुछ गड़बड चल रहा है तो सबसे पहले जाचपरक के देखो आपका राज़ा अनपड तो नहीं है अगर आपके देश में सब गड़वड चल रहा है बेरोजगारी है बहुत सारी समस्या हैं जर आद देखो राजा आपके राजा को कोई दोस्त तो नहीं है अगर है तो सबसे पहले अपने राजा को खाड़ के फेको और नी तो आपकी समस्याओं का कोई समधान नी होगा वो पड़ा करते थे अंधेर नगरी चौपट राजा सवासेर बाजी सवाजेर खाजा बहुत बहुत शुक्रिया